2022 का ज़माना है, हो सकता है कि आप जब ये वीडियो देखो तब 2023, 24, 25 कुछ भी आ सकता है। और आप आज के ज़माने में अपने घर पे बैठ के जी जान से, लगन से किसी एंट्रेंस एग्जामिनेशन की, किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी शुरू करते हो, ये सोच के साथ, ये लक्ष्य के साथ कि मुझे ये एग्जामिनेशन फोड़ना है, मुझे ये एग्जामिनेशन क्रैक करना है और इस एग्जामिनेशन को मैं इतनी अच्छी तरीके से क्रैक करूंगा कि मेरे से ज़्यादा स्कोर कोई नहीं लाएगा, मैं टॉप करूंगा और मेरी उस यूनिवर्सिटी में, मेरी उस एग्जामिनेशन में एक रैंक, एक सीट तो पक्की है। तो मैं आपको बता दूं कि आज के ज़माने में कंपटीशन इतनी टफ हो चुकी है कि भारत में आप जैसे लाखों नहीं करोड़ों बच्चे सेम टाइम पे आप ही की तरह किसी घर में आपसे ज़्यादा रिसोर्सेस लेके बैठे हैं और आपको पता भी नहीं चलेगा वो आपको कुचल के कब आगे बढ़ जाएंगे, क्योंकि आज के ज़माने में कंपटीशन इतनी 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 ज़्यादा बढ़ गई है। इसीलिए आज की वीडियो में मैं आपको पांच ऐसे तरीके बताऊंगा, पांच ऐसे स्मार्ट जुगाड़, पांच ऐसे स्मार्ट उपाय जो आप आज के ज़माने में लगाकर अपनी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन को बहुत ज़्यादा एडवांस कर सकते हो। मैं आज की वीडियो में आपको कोई भी फालतू ज्ञान नहीं देने वाला हूँ, मोटिवेशनल कुछ भी बातें नहीं कि सुबह चार बजे उठो, पाँच बजे उठो, ये सारी चीज़ें नहीं। मैं आज के वीडियो में आपको प्रैक्टिकल पांच ऐसे डिफरेंट डिफरेंट तरीके बताऊंगा जिसे आपको आज के ज़माने में अपने एग्जामिनेशन में लगाना ही पड़ेगा, उसकी प्रिपरेशन में। तो ये वीडियो आप स्किप मत करना। अगर इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। तुम्हारा भाई हूँ, तुमसे बड़ा हूँ, ज़्यादा एज गैप नहीं है, but still I love you guys, we will talk bro to bro. Number one जो चीज़ है जो आपको सबसे पहली करनी है वो है analysis of previous year papers. चाहे आप आज के टाइम पे कोई भी एग्जाम दे रहे हो, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो कोई सी भी यूनिवर्सिटी हो, कोई सी भी कॉलेज हो, कोई सी भी जॉब हो, आपको उस पर्टिकुलर एग्जाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को उठाना पड़ेगा और सबसे पहले उसे देखना पड़ेगा। अब क्यों, ये सुनो, क्योंकि हो सकता है कि आप जिस लेवल की तैयारी कर रहे हो उस लेवल की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो ही ना। अगर मान लो आपने प्रीवियस ईयर बिना क्वेश्चन देखे अपनी तैयारी स्टार्ट कर दी, या क्वेश्चन को सिर्फ एक नजर देखा और उसे ठीक से एनालाइज नहीं करा, उसे पढ़ा नहीं, उसे सॉल्व नहीं करा, तो होगा क्या, हो सकता है कि आपकी प्रिपरेशन की लेवल यहां हो और क्वेश्चन की लेवल यहां पे हो सकती है, जो आने वाली एग्जाम होगी उसकी लेवल यहां पे होगी। या फिर हो सकता है कि आपकी प्रिपरेशन की लेवल यहां होगी और क्वेश्चंस जो आती होंगी वो इस लेवल की आती होंगी। तो यहां पे आपकी टाइम भी वेस्ट होगी, मेहनत भी वेस्ट होगी, प्रिपरेशन स्ट्रैटेजीज सब वेस्ट हो जाएगी। इसलिए आपको चाहे कोई सी भी एग्जाम हो उसकी सबसे पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को उठाना है। और कहां से उठाना है, इंटरनेट पे आपको मिल जाएंगी, थोड़ी मेहनत मुशक्कत करो, जितनी भी मिले बस उठा लो, उसकी प्रिंट आउट निकलवा लो, उसे सॉल्व कर करके देखो। जो दूसरी चीज है, ध्यान से सुनो, एक एग्जाम्पल के साथ। आज के टाइम पे जब भी किसी स्टूडेंट को दिमाग में आता है कि मुझे ये फलाना एग्जाम निकालना है, या फिर मैं अभी क्लास ट्वेल्थ में हूं, क्लास ट्वेल्थ के बाद अब मुझे ये एग्जाम देना, हो सकता है आप cucet की एग्जाम दो अभी जो होने वाली है, या फिर कल को जाके upsc की या गवर्नमेंट एग्जाम, तो आप क्या करोगे, एग्जाम का सबसे पहले सोचते ही ज्यादातर बच्चे आज के टाइम पे सोचते हैं कि हम किसी पर्टिकुलर कोचिंग में, इंस्टीट्यूट में नाम लिखा लेते हैं, एडमिशन ले लेते हैं, कहां मिलेगी हमें कोचिंग, वो कोचिंग की तलाश में भागने लगते हैं। एंड कोचिंग वाले भी इसी मौके का फायदा उठा के आपको टारगेट बनाते हैं, वो आपको ऐसे पकड़ते हैं और आपके पैसे ऐंठते हैं। हर कोचिंग बुरी नहीं होती है, बट जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि कोचिंग से पहले आपको सबसे पहले अपनी बुक्स की, अपनी स्टडी मटेरियल्स की अरेंजमेंट करनी है। ये नहीं कि आपने एग्जाम का सोचा और आप कोचिंग के पीछे भाग गए, नहीं, मत करो। उस बुक्स को उठाओ जो बुक आपके एग्जामिनेशन के लिए ज़रूरी है, उस स्टडी मटेरियल को उठाओ। आप चाहे कितनी भी कोचिंग कर लो, जब तक आप खुद से सेल्फ स्टडी नहीं करोगे उन बुक्स के साथ, उस बुक्स को उठाओगे नहीं, पढ़ोगे नहीं, एनालाइज नहीं करोगे, किसी का बाप भी आपको एग्जाम नहीं निकाल के देगा। कोई भी कोचिंग नहीं, चाहे आपको कोई भी कोचिंग कितनी भी बड़ी प्लेसमेंट की गारंटी देते, अरे घंटा कुछ नहीं होगा, कुछ भी नहीं। इसीलिए सबसे पहले उस बुक को उठाओ। ध्यान रखो, मैं तुम्हें डीमोटिवेट नहीं करना चाहता हूँ, मैं तुम्हें बस एक रियलिटी चेक देना चाहता हूँ। ओके, अब जो तीसरी चीज़ है कि जो भी स्टडी मटेरियल्स आपने उठाए हैं, जितने भी जितने भी बुक्स तुमने खरीदे हैं, मार्केट से जुगाड़ की है, ऑनलाइन पीडीएफ डाउनलोड की है, किसी भी चीज़ की, ओके, तो उसकी डेडलाइन सेट करो। मतलब आपको वो बुक, वो स्टडी मटेरियल्स कितने दिन में खत्म करनी है, आपको ओवरऑल पूरे के पूरे सिलेबस की डेडलाइन डिसाइड करनी है। मैंने पहले ही बोली थी, मैं आपको कोई भी मोटिवेशनल ज्ञान नहीं देने वाला हूँ, सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिकल बात बता रहा हूँ। तो आपको डेडलाइन डिसाइड करना है कि कितने दिन में मैं इस पर्टिकुलर बुक को खत्म करूंगा और उसके बाद इस बुक को कितने दिन बाद मुझे रिवाइज करना है और कितनी बार रिविजन करना है। तो सबसे पहले आपको डेडलाइन डिसाइड करना है कि कब इसे मैं खत्म करूंगा। इन पांचों के बुक को जितने भी सब्जेक्ट होंगी ना, मान लो कि कोई रीजनिंग होगी, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड होगी, इंग्लिश होगी, कुछ भी फलाना जीके होगी, करंट अफेयर, तो किस बुक को कितने दिन में मैं खत्म करूंगा और उसके बाद इस बुक को कितनी बार मैं रिवाइज कर पाऊंगा, ये अगर आप डिसाइड कर लिए तो हो गया। एग्जाम आते आते अगर आपने कोई भी रिवीजन नहीं करी, अगर आप उस स्टेज तक नहीं पहुंचे हो तो बेकार है। ओके, आपको रिवीजन के स्टेज तक पहुंचना पड़ेगा, उससे पहले आपको टाइम टेबल बनाना पड़ेगा, डेडलाइन डिसाइड करना पड़ेगा। ओके, अब जो चौथी नंबर चीज है वो लिटरली इतनी प्रैक्टिकल है आज के टाइम पे, इतनी ज्यादा प्रैक्टिकल कि बहुत लोग इसे नेग्लेक्ट करते हैं और ये कॉन्ट्राडिक्ट करती है मेरे सेकंड नंबर वाली कई बातों को कि मैंने कहा था आपको कोचिंग के पीछे नहीं भागना है, बट आपको एक चीज के पीछे भागना है, वो है यूट्यूब। मैं आपको एक प्रैक्टिकल बात बता रहा हूं, एकदम प्रैक्टिकल लॉजिकल बात, कि आज के टाइम पे यूट्यूब इतनी बड़ी रिसोर्स है कि आपको अंदाजा तक नहीं है। आपके कोचिंग क्लासेस ना वो चीज़ आपको खोद के नहीं दे देंगे जो आपको यूट्यूब दे सकता है फ्री ऑफ कॉस्ट में। यूट्यूब में आपको किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट की टॉपिक तक घुस सकते हो जड़ से, उसकी पर्टिकुलर वीडियो देख सकते हो। आप कोई कोचिंग लोगे ना, कोई क्लास लोगे जहां पे मान लो रीजनिंग का टीचर है, आपको फलाना सब्जेक्ट पढ़ा रहा है, रीजनिंग का कोई टॉपिक पढ़ा रहा है, ओके, मान लो कि कोई ब्लड रिलेशन टॉपिक है, तो वो एक बार आपको पढ़ाएगा टीचर, ज़्यादा से ज़्यादा दो बार पढ़ाएंगे, चलो पूरी मेहनत करेंगे। बट यूट्यूब में आप उसी पर्टिकुलर टॉपिक के डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस देख सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट टीचर्स के देख सकते हो। यूट्यूब आपको 100, 200, हज़ारों, लाखों, करोड़ों वीडियोस के एक्सेस देता है जो कि और आपको कहीं नहीं मिलेगा और बिना आपसे कोई पैसे चार्ज किए। तो यूट्यूब आज के टाइम पे बहुत बड़ा पावर है, आपको इसे अंडरस्टिमेट नहीं करना है। बस किसी पर्टिकुलर क्रिएटर को अपना आ, वो बनाओ, भैया बनाओ या दीदी बनाओ, जो भी क्रिएटर है उस, उसके साथ कनेक्ट करो और उसके साथ चलते कदम से कदम मिला के चलो। जैसे आप मुझे भी अपने बड़े भैया बना सकते हो किसी पर्टिकुलर एग्जाम के लिए, जहां मैं आप, आप मेरे ऊपर ट्रस्ट करके, मैं आपके ऊपर ट्रस्ट करके साथ मिलकर काम कर सकते हैं, जिससे आपकी एग्जामिनेशन निकले। तो यूट्यूब को आपको अपना सबसे बड़ा रिसोर्स बनाना है। एंड सबसे लास्ट चीज फिफ्थ नंबर, कि आपको शॉर्ट नोट्स बनाने हैं। चाहे आप कोई भी एग्जाम दो, कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, आपको लंबे लंबे नोट्स नहीं बनाने हैं। आपको अपनी प्रिपरेशन के स्टार्टिंग डे से ही शॉर्ट नोट्स मतलब वन लाइनर, ताकि आप जब एग्जामिनेशन का टाइम आए, जब रिवीजन का टाइम आए, तो आपको लंबी लंबी चीज़ें ना पढ़ना पड़े, आप सिर्फ एक लाइन पढ़ो और आपको वो टॉपिक याद हो जाए। समझ गए? एंड लास्टली, ये सभी चीज़ों को करने के बाद एक चीज़ जो आपको रखनी है कि you need to have that fucking confidence in yourself. आपको अपने ऊपर भरोसा रखना है। I am sorry अगर मैं अब्यूजिव हो रहा हूँ, बट ये रियलिटी चेक है कि जब तक आपको अपने ऊपर भरोसा नहीं होगा, you can not crack this exam, चाहे आप कितनी बड़ी भी कोचिंग ले लो या फिर कितनी अच्छी प्रिपरेशन कर लो। आपको अपने ऊपर भरोसा रखना है कि दुनिया में लाखों करोड़ों स्टूडेंट्स क्यों ना हो, आपको बस वो एक सीट चाहिए और आप वो फोड़ोगे। Anyhow, I know this. तो इसी के साथ खत्म करते हैं वीडियो को। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सी भी पसंद आई है ना, ज़रा सी भी, प्लीज़ इसे लाइक करना, और अगर आप इस चैनल पे नए हो तो अगेन सब्सक्राइब करना। और एज अ ब्रदर अगर मेरे से बात करना चाहते हो, मेरे से कभी भी इंटरेक्शन करना चाहते हो, तो नीचे Instagram की लिंक है, वहाँ जाके मुझे फॉलो करके डीएम कर सकते हो। I love you guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। I know, all the best, bye bye.